गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं रश्मि आपका स्वागत करती हूँ अपनी यूट्यूब चैनल में। तो आज हम करेंगे DSSB tgt maths के Teaching aptitude के कुछ क्वेश्चन। तो चलिए अपने पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें क्या कहता है, activities like, like climbing trees, plucking fruits, jumping drama etcetera were part of educational programs in educational institutes established by which of the following philosopher. इसमें क्या कहा हुआ है कि ये जैसे पेड़ों पर चढ़ना या पौधे तो, अ, फ्रूट तोड़ना, ये जो है स्कूल एजुकेशन का पार्ट होना चाहिए, ऐसा किस फिलोसफर ने बोला? तो ऐसा किस फिलोसफर ने बोला? ऐसा रविंद्रनाथ टैगोर ने बोला। तो इन सारे फिलोसफर की बात कर लेते हैं हम। जैसे रूसो हैं, रूसो क्या थे? रूसो एक प्रकृतिवादी, अ, प्रकृतिवादी फिलोसफर थे। मतलब उन्होंने कहा कि बच्चे को एक तरीके से स्वच्छंद छोड़ दो, बिल्कुल उसको स्वतंत्रता दे दो, स्कूल जैसी कोई बा-, कोई बाउंडेशन ही ना उस पर। रविंद्रनाथ टैगोर ने रवि, अ, जो है आपने, अ, ना वो सुना होगा कि 1905 ईस्वी में कहीं पढ़ा होगा कि 1905 ईस्वी में इन्होंने शांति निकेतन की स्थापना की थी और विश्व भारती नाम से वो संस्था फेमस हो गई थी। फिर तो भारत में जो स्पेशली, अ, जो, अ, स्कूल एजुकेशन पर काम किया वो रविंद्रनाथ टैगोर ने किया। जॉन डीवी, जॉन डीवी क्या कहते हैं? जॉन डीवी सामाजिकता पर बल देते हैं कि बच्चे समाज में रहकर ही, अ, ज़्यादा कुछ सीखता है, मतलब उन्होंने भी स्कूल एजुकेशन पर इतना ध्यान नहीं दिया। श्री अरबिंदो, श्री अरबिंदो क्या कहते हैं थे? श्री अरबिंदो जो है आप जानते हैं कि ये पहले जो है भारतीय राजनीति में बड़े सक्रिय रहे, गरम दल के एक सदस्य रहे, लेकिन धीरे-धीरे इनका जो है मन परिवर्तित हो गया और अध्यात्म की तरफ इनका मन चला गया। तो अध्यात्म की तरफ इनका मन जाने से क्या हुआ कि इनका जो, अ, जो मेन फिलोसफी बन गई वो ये बन गई कि ईश्वर की खोज करें। तो इस तरह की जो एक्टिविटी है वो जो है मेनली किस, किसके द्वारा दी गई? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा जी, अ, दी गई। आगे चलते हैं, identify the right sequence of a scientific method. तो साइंटिफिक मेथड मतलब कि, अ, सामाजिक, अ, अ, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हम कैसे कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, उसका क्या तरीका है। तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या है, वैग-, विज्ञान क्या है? विस-, विज्ञान है किसी कार्य को करने का एक क्रमबद्ध तरीका। तो क्या क-, क्रमबद्ध तरीका है? तो विज्ञान में कोई भी साइंटिफिक खोज होती है तो वो कैसे होती है कि हमारे सामने पहले एक प्रॉब्लम दी जाती है। तो पहले बंदा क्या करेगा, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, पहले प्रॉब्लम ढूंढेगा कि हमें किस समस्या का समाधान करना है। उसके बाद क्या करेगा, उसके बाद वो देखेगा, उसका एक कच्चा चिट्ठा बनाएगा कि जो है कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे हो सकता है। तो वो कहाँ आ जाएगा, कंस्ट्रक्ट हाइपोथेसिस। उसके बाद क्या करेगा, वो उस चीज़ के ऊपर एक्सपेरिमेंट करेगा, कुछ डाटा कलेक्ट करेगा, तो ये हो जाएगा डाटा गैदरिंग, थर्ड ऑप्शन। फिर क्या होगा, फिर उसके बाद जब डाटा इकट्ठा कर लेगा वो टेस्ट करेगा कि जो मैंने हाइपोथेसिस ली थी क्या डाटा उसी के अकॉर्डिंग आया है। तो इसका पहला हो गया बी, उसके बाद क्या हुआ डी, सी, और ए। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। When is a concept term as complex. Complex term का क्या मतलब है? कॉम्प्लेक्स होती है कोई चीज़ जो सिंपल ना हो, वो कॉम्प्लेक्स होगी एक तरीके से। सिंपल ना हो मतलब जो सिंपल चीज़ें क्या होती है उन उनमें मल्टीपल यूज़ नहीं होते किसी चीज़ के, लेकिन कॉम्प्लेक्स चीज़ क्या होती है when it has more than one attribute, जिसमें काफ़ी सारे गुण हो। जैसे आपने उसमें साइंस में पढ़ी होगी सिंपल मशीन कॉम्प्लेक्स मशीन, तो सिंपल मशीन क्या होती है, जैसे पेचकस हो गया, उसमें क्या है वो एक ही काम कर सकता है बस। और जो आपने कॉम्प्लेक्स मशीन पढ़ी होगी उसके कितने सारे गुण होते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। स्कूल गणित 1989 के लिए गणित के पाठ्यक्रम और मूल्यांकन मानकों के राष्ट्रीय परिषद के शिक्षकों की प्रमुख सिफारिशों में से यह एक है कि प्राथमिक विद्यालय गणित में निर्देश होना चाहिए। इसमें क्या कहा हुआ है कि एनसीईआरटी क्या कहती है कि जो प्राइमरी एजुकेशन में गणित कैसी होनी चाहिए, तो प्राइमरी एजुकेशन में गणित कैसी होनी चाहिए। अब एनसीईआरटी की हम सारी बातों को तो याद नहीं रख सकते, तो क्या करेंगे हम इसके ऑप्शन पढ़ते हैं और उससे पता लगाते हैं कि एनसीईआरटी क्या कह सकती है। तो लास्ट के ऑप्शन से चलते हैं, हमारे पूर्वजों द्वारा पीछा किए जाने वाले दृष्टिकोण पर चिपके रहें। तो एनसीईआरटी क्या ये कहेगी कि जो दृष्टिकोण पूर्वजों ने पहले बना दिए उन पर ही चिपका रहें। मान लो जैसे पहले क्या होता था, पहले गुरुकुल में शिक्षा दी जाती थी, आजकल क्या है, आजकल ऑनलाइन शिक्षा का चलन है। तो क्या एनसीईआरटी ये कहेगी कि अभी भी गुरुकुल में पढ़ाया जाए बैठ के? नहीं, जैसे जैसे समय बदलेगा ऐसे ऐसे हमें अपना टीचिंग स्टाइल भी बदलना पड़ेगा। परीक्षा उन्मुख दृष्टिकोण के आधार पर कौशल से शिफ्ट करें जहां छात्र परिमाण परिणाम पर ध्यान केंद्रित करते हैं। मतलब कि बस जो है आ, किस पर ध्यान दे कि बच्चा परीक्षा के लिए तैयार हो जाए। तो ये एक रटंतु पत्ती पर आधारित चीज़ें हो गई। तो क्या एनसीईआरटी कहेगा कि चीज़ों को रटो बस, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। आगे चलते हैं, आसान तरीकों का पालन करें जहां छात्रों को आसानी से समझ और याद कर सकते हैं, कि छात्रों को आसानी से कोई चीज़ समझा दी जाए। क्या एनसीईआरटी ये कहेगा कि कोई भी चैलेंज बच्चों के सामने ना आए, उसको सारी चीज़ें आसानी से समझा दे, तो ये भी गलत हो गया। तो आगे पढ़ते हैं, एक शिक्षक द्वारा निर्देशित दृष्टिकोण से शिफ्ट करें जिसमें छात्र पैटर्न के लिए सक्रिय रूप से शामिल होते हैं और अपने अनुमानों के साथ प्रयोग करते हैं। तो इसमें क्या कहा हुआ है कि जो बच्चा है वो टीचर की गाइडेंस में सीखे और उसमें जो है जो है एक्टिव रूप से वो शामिल रहे। तो ये एनसीईआरटी का सुझाव हो गया एक तरीके से प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी लेवल पर गणित समझाने का एनसीईआरटी का फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो गया कि बच्चा जो है वो टीचर की गाइडेंस में कुछ सीखे। आगे चलते हैं, कक्षा में एक देखने योग्य समावेशी अभ्यास है। समावेशी शिक्षा क्या होती है? समावेशी शिक्षा यह होती है कि जो विकलांग बच्चा है, मतलब विशिष्ट बच्चे हमारे पास होते हैं, जैसे विशिष्ट बच्चे कैसे होते हैं कि उनमें से कुछ विकलांग होते हैं या कुछ बच्चे ऐसे होते हैं विशिष्ट बच्चे की श्रेणी में वो भी आते हैं जिनकी हाईली मेंटल एबिलिटी होती है, और सामान्य बच्चे होते हैं, वो सब एक ही जगह बैठे। ये जो है समावेशी शिक्षा कहती है कि हर एक लेवल का बच्चा, चाहे वो फिजिकली हैंडीकैप्ड है या सामान्य है या फिर वो मेंटल लेवल उसका बहुत ज़्यादा हाई है, वे सारे ही बच्चे एक जगह बैठकर पढ़ें। तो इसमें क्या कहा हुआ है कि कक्षा में एक देखने योग्य समावेशी अभ्यास है। इन जो भी चार ऑप्शन लिखे हुए हैं, कौन सी कक्षा में ये पता चलेगा कि इस कक्षा में जो है लर्निंग वो समावेशी अभ्यास से हो रही है, ये हमसे पूछा हुआ है। तो चलिए फर्स्ट ऑप्शन पर चलते हैं, विकलांग छात्रों को उपचारात्मक वर्गों के लिए बाहर निकाला जाए, कि विकलांग बच्चों को जो है क्लास से बाहर निकाल दिया जाए रेमेडियल क्लास के लिए, तो ये गलत हो जाएगा, ये समावेशी शिक्षा नहीं है। विकलांग छात्रों को समूह में बनाया जाता है, तो विकलांग छात्रों का अलग समूह बना दिया, ये भी गलत है। विकलांग छात्रों के बिना सभी गतिविधियों में सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं, कि विकलांग छात्र तो कोई भाग नहीं ले रहे हैं, लेकिन बाकी सभी जो हैं गतिविधियों में सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा। आगे चलते हैं, विकलांग छात्रों को सीखने की गतिविधियों में सिर्फ म्यूट दर्शक नहीं बनाया जाता, कि विकलांग छात्र जो हैं वो म्यूट दर्शक नहीं है, वो भी कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं, तो ये समावेशी शिक्षा हो गई जिसमें जिसमें विकलांग छात्र भी कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं। आगे चलते हैं, एक प्रक्रिया जो तब होती है जब लोग टेक्स्ट को देखते हैं और उस पाठ में लिखित प्रतीकों को अर्थ देते हैं, को कैसे परिभाषित किया जा सकता है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि जब लोग टेक्स्ट को देखते हैं, मतलब उसको कुछ वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं और पाठ में लिखित प्रतीकों को अर्थ देते हैं और जो भी उसे दिखाई दे रहा है उसको कुछ अर्थ दे रहे हैं, तो चित्रकारी तो वो नहीं हो सकती। चित्रकारी में तो उस बच्चे के हाथ एक्टिव रहेंगे, देखने में उसकी आंखें एक्टिव रहेंगी। लिख रहे हैं, इसमें लिखने का भी कोई आ, कोई सुझाव नहीं दिया दिया गया है, इसमें दिखा दिया हुआ है कि लिखित प्रतीकों का अर्थ देते हैं, तो पढ़ते हुए बच्चा लिखित प्रतीकों का अर्थ देता है। आगे चलते हैं। In the classroom context, when words are associated with pictures or meaning in language learning, it is an example of. इसमें क्या कहा हुआ है कि यदि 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 टीचर बच्चे को वर्ड्स के साथ क्या करे, पिक्चर भी दिखाए, तो इस तरह के एग्जाम्पल को क्या कहेंगे? तो इस तरह के एग्जाम्पल को क्लासिकल कंडीशनिंग कहते हैं। क्लासिकल कंडीशनिंग क्या होती है, इसमें एक विशिष्ट उद्दीपक का विशिष्ट उद्दीपक का भी रोल होता है। दो तरह के उद्दीपक होते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग में। जैसे पावलोव ने क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी दी थी, उसमें क्या था कि कुत्ते को जो है कुत्ते के सामने जब रोटी का टुकड़ा होता था तो वो घंटी भी बजाई जाती थी। तो घंटी क्या हो गया, रोटी और घंटी, ये दो उद्दीपक हो गए, जिसमें घंटी एक विशिष्ट उद्दीपक हो गया। इसी तरह जब हम बच्चे को इमेज के थ्रू वर्ड्स भी दिखाएंगे और इमेज भी दिखाएंगे, words are associated with pictures, तो क्या होगा, ये हम उसे एक एक्स्ट्रा जो पिक्चर है वो एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा उद्दीपक है। तो ये जो है क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी हो जाएगी। अब ट्रायल एंड एरर मेथड, इसमें ट्रायल एंड एरर मेथड नहीं होगा। ट्रायल एंड एरर मेथड क्या होता है, जैसे कि हमें निकालना है x plus five equal to seven, तो बच्चा जो है यहाँ x की वैल्यू रखेगा, मान लो वन रखी उसने और वन प्लस फाइव किया तो क्या आ गया, सिक्स आ गया। फिर अपनी तरफ से उसने टू रखा, two plus five equal to seven, तो बच्चे ने निकाल लिया, वैल्यू रखी कि टू एक्स की वैल्यू टू रखे तो सेवन आ जाता है। तो ये ट्रायल एरर मेथड है कि बच्चा जो है गलतियाँ कर कर सीख रहा है, इसमें इसने गलती की और लेकिन दूसरे स्टेप में वो सही पर पहुंच गया। डिस्कवरी मेथड होता है, डिस्कवरी मेथड किसी चीज़ की खोज करना, तो ये भी वैज्ञानिक विधि है। ये ये जो है इस मतलब पिक्चर का और वर्ड का इसका कोई रिलेशन नहीं है। ओपरेंट कंडीशनिंग, ओपरेंट कंडीशनिंग में क्या होता है कि बच्चे को जैसे फीडबैक देना या जैसे बच्चे ने गलत काम कर दिया तो उसको पनिशमेंट करना, या फिर उसको अगर उसने अच्छा काम किया तो उसको गुड, वेरी गुड, ये सब मतलब उसको रिफोर्समेंट देना, ये जो है क्या कहलाता है, ओपरेंट कंडीशनिंग कहलाता है। तो इसका सेकंड ऑप्शन सही हो गया। आगे चलते हैं। सेक्स अनुपात में कमी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कानून प्रासंगिक है? सेक्स रेशियो जो है आपको पता है कि इंडिया का सेक्स रेशियो इस टाइम 940 है 2011 की जनगणना के अनुसार। मतलब 940 का मतलब क्या है कि 1000 मेल पर 940 फीमेल है। तो ये क्या कहा हुआ है कि कौन सा कानून बनाया जाए जो इसको रोक सके। तो मेनली क्या रीज़न होता है कि लड़कियों की कमी होती है तो कन्या भ्रूण हत्या कर दी जाती है, इसलिए ये कानून बनाया जाए कि कन्या भ्रूण हत्या ना हो। आगे चलते हैं। पाठ्यचर्या को परिभाषित किया जा सकता है। पाठ्यचर्या क्या होती है, हमारे पास दो वर्ड होते हैं, एक तो पाठ्यक्रम होता है, एक पाठ्यचर्या होती है। तो पाठ्यचर्या में क्या आ जाता है, पाठ्यचर्या में पाठ्यक्रम भी आ जाता है और जो बच्चा क्लास में सीखता है वो भी आ जाता है। पाठ्यक्रम क्या होता है, जो हमारा सिलेबस होता है, जैसे हिंदी की बुक पढ़ रहा है बच्चा, इंग्लिश की बुक पढ़ रहा है, ये पाठ्यक्रम के अंदर आ गया, जो बुक्स में वो कंटेंट पढ़ता है। और उसके साथ एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी करता है, जैसे कि वो प्रेयर करता है सुबह को स्कूल में जाके, तो ये किस चीज़ का हिस्सा हो गया, ये पाठ्यचर्या का हिस्सा हो गया। पाठ्यक्रम में केवल बुक्स का सिलेबस आता है, पाठ्यचर्या में क्या आता है, बुक्स भी आती है और साथ में जो वो अदर एक्टिविटी करता है, खेलता है, दोस्तों के साथ कुछ ग्रुप में एक्टिविटी करता है या प्रेयर करता है, वो सारी पाठ्यचर्या के अंतर्गत आती है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, स्कूल विषयों सीखने के अनुभव और गतिविधियों सहित। तो ये जो है जो कुछ भी वो स्कूल में अनुभव प्राप्त करते हैं वो सारा का सारा अनुभव पाठ्यचर्या के अंतर्गत आ जाता है। आगे चलते हैं, शिल्प में रचनात्मकता के रूप में वर्णित किया जा सकता है। रचनात्मकता क्या है? रचनात्मकता ये है कि कोई चीज़ यदि बनी हुई है तो उसमें हमने कुछ नया इनोवेशन कर दिया, उसको क्रिएटिव क्रिएटिविटी कहेंगे। तो देखते हैं, दिए गए मॉडल को पुनः पेश करने के लिए निम्नलिखित कदम और प्रक्रियाएं, कि कोई मॉडल दे दिया और उसे ही पुनः पेश कर दिया, तो ये तो कोई क्रिएटिविटी नहीं हुई। दिए गए पैटर्न के अनुसार मॉडल बनाना, कि कोई पैटर्न दे दिया उसी पर मॉडल बना दिया, ये भी कोई क्रिएटिविटी नहीं हुई। सामग्री को देखने में सक्षम होने के नाते वे नहीं, लेकिन वे क्या बन सकते हैं, कि बच्चा ये देखने के, के में सक्षम है कि वो अब वो जो चीज़ें उसको दिखाई दे, दे रही है उसमें हम क्या नया बना सकते हैं। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा कि क्रिएटिविटी क्या हो गई, नई नई सर्जन करने की, पुरानी चीज़ में कोई नई चीज़ देखने की क्षमता जो है क्रिएटिविटी कहलाती है, रचनात्मकता कहलाती है। अब देखिए, जो भी हमने क्वेश्चन पेपर पढ़ा, आपने देखा होगा कि इसमें हमने कुछ क्वेश्चन आपको देखिए, कुछ क्वेश्चन हिंदी में दिखाई दे रहे हैं और कुछ इंग्लिश में दिखाई दे रहे हैं। तो इसका रीज़न क्या है कि जिसका भी ये मैंने पेपर लिया है उसने DSSB के एग्ज़ाम में क्या होता है कि जो भी आपको क्वेश्चन पेपर शुरू, आप जब शुरू में क्वेश्चन पेपर खोलेंगे तो आपसे ऑप्शन लेगा वो कि आप अपना क्वेश्चन पेपर इंग्लिश में देखना चाहते हैं या हिंदी में देखना चाहते हैं। तो यदि हमने इंग्लिश में क्लिक कर दिया तो एक बार पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर जो है हमारा इंग्लिश में खुल के आएगा। लेकिन उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन को भी सिलेक्ट करने का एक, एक ऑप्शन आता है कि ये वाला क्वेश्चन अब आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं या हिंदी में पढ़ना चाहता है। तो जिसने भी ये पेपर दिया होगा उसने आधा पेपर जो है इंग्लिश में लिखा होगा, इंग्लिश में सेलेक्ट कर लिया होगा और कुछ क्वेश्चन हिंदी में सेलेक्ट कर लिए होंगे। तो जब उसके आंसर की आई तो उसको उसमें कुछ आधे क्वेश्चन हिंदी के थे, कुछ इंग्लिश के थे। तो ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आप भी जब एग्जाम में बैठे तो आपको भी पता रहे कि इस इस तरह के ऑप्शन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, क्योंकि ऑनलाइन मोड पे पेपर होता है DSSB का। तो चलिए आज के लिए इतना ही। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद। Thank you.